अध्यायच है ध्यान योग श्री भगवान ने कहा जो पुरुष अपने कर्म फल के प्रतिया ना सकत है और जो अपने कर्तव्य का पालन करता है वही सन्यासी और अस्ति योगी है वह नहीं जो ना तो अगनी जराता है और ना कर्म करता है हे पांडु पुत्र जिसे सन्यास कहते हैं उसे ही तुम योग अर्थात परब्रम से युक्त हो ना जानो क्योंकि इंदे तर्थि के लिए इच्छा को त्यागे बिना कोई कभी योगी नहीं हो सकता अश्टांग योग के नवसाधक के लिए कर्म साधन कहलाता है और योग सिद्ध पुरुष के लिए समस्त भौतिक कारे कलापों का परित्याजी साधन कहा जाता है जब कोई पुरुष समस्त भौतिक इच्छाओं का त्याग करके न तो इंदे तर्थि के लिए कारे करता है और न सकाम कर्मों में प्रवत्त होता है तो वह योगा रूड कहराता है मनुष्य को चाहिए कि अपने मन की सहायता से अपना उध्धार करे और अपने को नीचे ना गिरने दे यह मन बद्जीव का मित्र भी है और शत्रू भी जिसने मन को जीत लिया है उसके लिए मन सरुष्रेष्ट मित्र है किन्तु जो ऐसा नहीं कर पाया उसके लिए मन सबसे बड़ा शत्रू बना रहेगा जिसने मन को जीत लिया है उसने पहले ही परमात्मा को प्राप्त कर लिया है क्योंकि उसने शांती प्राप्त कर लिया है ऐसे पुरुष के लिए सुख दुख, सर्दी गर्मी एवं मान अप्मान एक सहें वह व्यक्ति आत्म साक्षातकार को प्राप्त तथा योगी कहलाता है जो अपने अर्जित ग्यान तथा अनुभूती से पूर्णते असंतुष्ट रहता है ऐसा व्यक्ति अध्यात्म को प्राप्त तथा जितेंद्रिय कहलाता है वह सभी वस्तुओं को चाहे वे कंकड हो पत्थर हो या कि सोना एक समान देखता है। जब मनुष्य निश्कपथ हितैशियों, प्रिय मित्रों, ततस्तों, मध्यस्तों, इश्वालियों, शत्रों तथा मित्रों, पुन्यात्माओं एवं पापियों को समान भाव से देखता है तो वह और भी उन्नत माना जाता है। योगी को चाहिए कि वे सदैव अपने शरीर, मन तता आत्मा को परमेश्वर में लगाए, एक आंतिस्थान में रहे और बड़ी सावधानी के साथ अपने मन को वश में करे। उसे समस्ता कांक्षाओं तता संग्रे भाव की च्छाओं तथा उपर से मुलायम वक्त्र विछादे। आसन न तो भहुत उंचा हो न भहुत नीचा। यह पवित्रि स्थान में तिस हो। योगी को चाहिए कि इस पर धड़ता पूर्वक बैठ चाए और मन, इंद्रियों तथा कर्मों को वश में करते हुए तथा मन को एक बिंदू परित्स करके हिदय को शुद्ध करने के लिए योगा भ्यास करे। योगा भ्यास करने वाले को चाहिए कि वे अपने शरीर, गर्दन तथा सिर्व को सीधा रखे और नाक के अगले सिरे पर दृष्टी लगाए। इस प्रकार वे अविचलित तथा दमित मन से भैरहित मन तथा कर्म में निरंतर सियम का भ्यास करते हुए सियमित मन वाले योगी को इस भोतिक स्थित्य की समाप्ति पर भगवत धाम की प्राप्ति होती है। वे योगा भ्यास द्वारा समस्त भोतिक लेशों को नश्ट कर सकता है। जव योगी योगा भ्यास द्वारा अपने मानसिक कारे कलापों को वश्मे कर लेता है और अध्यात्म में इस्थित हो जाता है अर्थात समस्त भोतिकी च्छाओं से रहित हो जाता है तब वे योग में सुष्थिर कहा जाता है जिस प्रकार वायू रहित इस्थान में दीपक खिलता डुलता नहीं उसी तरह जिस योगी का मन वश्मे होता है वह आत्म तत्तुत के ध्यान में सदैव इस्थिर रहता है सिध्धी की अवस्था में जिसे समाधी कहते हैं मनुष्य का मन योगा अभ्यास के द्वारा भवतिक मांसी क्रियाओं से पूर्णते अस्वयमित हो जाता है इस सिध्धी की विशेष्टा यह है कि मनुष्य शुद्ध मन से अपने को देख सकता है और अपने आप में आनंद इस सिध्धी में वह दिव्य इंग्रियों द्वारा असीम दिव्य सुख में स्थित रहता है इस प्रकार इस थापित मनुष्य कभी सत्य से विपत नहीं होता और इस सुख की प्राप्ति हो जाने पर वह इस से बड़ा कोई दूसर लाव नहीं मानता ऐसी सिध्धी को पाकर मनुष्य बड़ी से बड़ी कठनाई में भी विचलित नहीं होता यह निसंदे भौतिक संसर्क से उत्पन होने वाले समस्त दुखों से वास्तविक मुक्ती है मनुष्य को चाहिए कि संकल तता शद्ध के साथ योगा भ्यास में लगे और पत्स से विचलित नहूँ उसे चाहिए कि मनोधर्म से उत्पन समस्ते च्छाओं को निरपवाद रूप से त्याग दे और इस प्रकार मन के द्वारा सभी और से इंद्रियों को वश्मे करे धीरे धीरे क्रमशह पूर्ण विश्वास पूर्वक बुद्धी के द्वारा समाधी में स्थित होना चाहिए और इस प्रकार मन को आत्मा में ही स्थित करना चाहिए और अन्य कुछ भी नहीं सोचना चाहिए मन अपनी चंचलता तता अइस्थिता के कारण जहां कहीं भी विचन करता हो मनुष्य को चाहिए कि उसे वहां से खीचे और अपने वश में लाए जिस योगी का मन मुझ में स्थित रहता है वह निश्चे ही दिव्य सुक की सरवोच सिध्धी प्राप्त करता है वह रजोगुन से परे हो जाता है वह परमात्मा के साथ अपनी गुणात्मक एक्ता को समस्ता है और इस प्रकार अपने समस्त विगत कर्मों के फल से निव्रत्त हो जाता है इस प्रकार योगा भ्यास में निरंतर लगा रहकर आत्म सैयमी योगी समस्त भोतिक कलमस से मुक्त हो जाता है और भगवान की दिव्य प्रेम भक्ती में परम सुख प्राप्त करता है वास्तविक योगी समस्त जीवों में मुझको और मुझ में समस्त जीवों को देखता है निसंदे सरूप सिद्ध ग्रिक्ती मुझ परमेश्वर को सरवत्र देखता है जो मुझे सरवत्र देखता है और सब कुछ मुझ में देखता है उसके लिए ना तो मैं कभी अद्रश्य ह और ना वे मेरे लिए द्रश्य होता है। जो योगी मुझे तथा परमात्मा को अभिन जानते हुए, परमात्मा की भक्ति पूर्वक्त सिवा करता है, वे हर प्रकार से मुझ में सदैय विस्तित रहता है। हे अरजुन, वे है पूर्ण योगी है, जो अपनी तुलना से समस्त प्राणियों की उनके सुखों तथा दुखों में वास्तविक समानता का दर्शन करता है। हीला सता अत्यंत बल्वान है, अतै मुझे इसे वश्म करना वायू को वश्म करने से भी अधिक कठिन लगता है। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे महाबाहु कुंति पुत्र, निसंदे चंचल मन को वश्म करना अत्यंत कठिन है, किन्तु उप्युकत अभ्याद द्वारा सता विरक्ति द्वारा ऐसा संभव है। जिसका मन श्रंकल है, उसके लिए आत्म साक्षातकार कठिन कार्रे होता है, किन्तु जिसका मन सैयमित है और जो समुचित उपाय करता है, उसकी सफलता धू है, ऐसा मेरा मत है। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, उस असफल योगी की गती क्या है, जो प्रारम में शद्धा पूर्वक आत्म साक्षातकार के विदी ग्रहन करता है, किन्तु बाद में भौतिकता के कारण उससे विचलित हो जाता है, और योग सिध्धी को प्राप्त नहीं कर पाता। हे महाबाहु कृष्ण, क्या ब्रह्म प्राप्ति के माल से भ्रष्ट ऐसा व्यक्ती आध्यात्मी तथा भौतिक दोनों ही सफलताओं से चुत नहीं होता, और छिन भिन बादर की भाती विनष्ट नहीं हो जाता, जिसके फलसुरूप उसके लिए किसी लोग में कोई स्थान नहीं रहता, हे खृष्ण, यही मेरा संदे है, और मैं आप से इसे पूर्ट्या दूर करने की प्रार्ष्णा कर रहा हूँ, आपके तरिक्तन्य कोई ऐसा नहीं है, जो इस संदे को नश्ट कर सके, भगवान ने कहा, हे प्रथा पुत्र, कल्यान कार्यों में निरत योगी का न तो इस लोक में और न परलोक में ही विनाश होता है, हे मित्र, भलाई करने वाला कभी बुराई से पराजित नहीं होता, हसफल योगी पवित्रात्माओं के लोकों में अनेक अनेक वर्षों तक भोग करने के बाद, या तो सदाचारी पुर्षों के परिवार में, या की धनवानों के कुल में जन्म लेता है, अत्वा वे ऐसे योगियों के कुल में जन्म लेता है, जो अति बुद्धिमान है, निश्चही इस संसार में ऐसा जन्म तुरलब है, हे कुरुननदन ऐसा जन्म पाकर वे अपने पूरु जन्म की दैविक चेतना को पुनह प्राप्त क करने के उदेश्य से वह आगे उन्नती करने का प्रयास करता है। अपने पूरु जन्म की दैवी चेतना से वह ना चाहते हुए भी सुतह योग के नियमों की और आकरशित होता है। ऐसा जिग्यासु योगी शास्त्र के निष्ठानों से परेशित होता है। और जब योगी सम समस्त कलमत से शुद्ध होकर सच्ची निष्ठा से आगे प्रगति करने का प्रयास करता है। तो अंततो गत्वा अनेका नेक जन्मों के अभ्यास के पश्चात सिद्धिलाब करके वह परम गंतव्य को प्राप्त करता है। योगी पुरुष तपस्वी से ज्यानी से तथा स अतकाम कर्मी से बढ़कर होता है। अतहे अरजुन तुम सभी प्रकार से योगी बनो। और समस्त योगियों में से जो योगी अत्यंत शद्धा पूर्वक मेरे परायान हैं। अपने अंतकरण में मेरे विशय में सोचता है। और मेरी दिद्य प्रया भक्ति करता है। वह योग में मुझसे परमंतरंग रूप से युपत रहता है और सबों में सरवोच है। यही मेरा मत है।